दोस्तिवारी से, मनोजी राष्टिय कार्यकारणी 18 साल बाद तेलंगाना में हुरी है, क्या संदेश यहां से जाएगा? देके जैसा कि हम सभी देखते हैं कि अक्सर कार्यकारणी हर नय प्रदेश में करने की एक परिपार्टी है, जिससे वहां के लोगों को भी समझे, वहां के संस्कृति को भी समझे, लेकिन तेलंगाना एक महत्तपुर्ण राज्य है हमारे लिए, तेलंगाना से बहुत सारे MPs ह मारे जीत किया है पीछे और अब जो इस्तिती है कल में जगतियाल में था 48 गंटे में ने वहाँ जन संपर्क किया लोगों के मन में है कि इस बार यहाँ बीजेपी को लाना है तो इस द्रिश्टी से तो तेलंगाना में ये कारे समीती बहुत महत्वण हो जाती है अगले करिब 30 गंटे तक यहाँ प्रधान मंत्री जी सहीत हमारे राष्टी अधक्ष नड़्डा जी सहीत सभी लोग रहने वाले हैं और सबसे महत्वण आपको बताएं हम लोग यहाँ पिछले 50 गंटे से हैं 119 नेताओं को 119 विधान सभाओं में ड्यूटी दी गए जन संपर्क हुआ हम यहाँ के ट्राइबल गाओं में भी गए हैं और कुल मिला करके इस कारे कारणी को पूरा तेलंगाना एक बहुत बड़ी अगले कदम के रूप में देख रही है तो मनौच तीवारी को इसवक्त आप सुन रहे थे और मनौच तीवारी भी वही बात दोहरा रहे हैं जो पेले शानवास हुसैन ने कही या मिनाक्षी लेखी जिस बात को बताने की कोशिश कर रही थी कि हैदराबाद में कोशिश यह है और हैदराबाद में इस वक्त की तस्वीरे कैसी है जरा देखिए ये बीजेपी के कार्डे करताओं ने जो तयारी की है क्योंकि राश्वी कार्डे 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 की बैठक है तो बीजेपी के कार्डे करताओं ने तयारी भी की है और जगा जगा इस तरह के बीचेपी के जंडे आपको हैदरबाद में आज देखने के लिए मिल जाएंगे चाहे वो चौराहे हों चाहे सरकों के दोनों तरफ हों ये देखिए तस्वीरें इस वक्त और जवाब में टी आरेस ने भी ये जंडे कुछ इस तरह के लगाए हैं जो गुलाबी जंडे आपको नजर आ रहे हैं तो ये तस्वीरें ये देखिए भारती जंटा पार्टी के जो तेलंगाना के निता हैं और राश्प्री नेतुर्त हैं दोनों की तस्वीरें इस वक्त आपको एक साथ नजर आएंगे और के समर्थक भी अपने निता की फोट जंडे लगा रहे हैं तो एक तरफ बीचेपी है जो ये क्या रहे है कि अब्दक्शन भारत और तेलंगाना में सरकार बनानी है और दूसरी तरफ की सियार की वहाँ पर जो सरकार है वो अपनी कोशिश में लगे हुए हैं